दोस्तों MS Word के इस अमेजिंग चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे front page design करना। आप सबको पता है कि जब भी आप असाइनमेंट सबमिट करते हो, कोई प्रोजेक्ट सबमिट करते हो, तो आपको एक front page क्रिएट करना होता है। तो आज के इस video में हम बहुत ही सिंपल स्टेप्स में एक front page क्रिएट करना सीखेंगे। नॉर्मली आप देख पा रहे हैं कि एक डेमो आपके सामने है और यही सेम डेमो हम क्रिएट करने वाले हैं बहुत ही आसान तरीके से। सो मेक श्योर कि आप इस video को पूरा देखें और अगर ये video आपको अच्छी लगे तो प्लीज video को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस video को। अब सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे एक नया पेज जिसमें हम स्टार्टिंग से इस काम को कर सके। तो इसके लिए सिंपली हम कंट्रोल एन करते हैं और एक नया पेज यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले हम करेंगे क्या, हमें जाना है यहाँ डिजाइन सेक्शन में और जाना है पेज बॉर्डर वाले ऑप्शन में। यहाँ जाने के बाद आपको ये बॉक्स वाला जो सेक्शन है इस पर क्लिक करना है और एक बॉर्डर जो भी आपको बढ़िया लगे वो आप सेलेक्ट कीजिए। तो जैसे कि मेरे हिसाब से ये वाला बॉर्डर ज़्यादा अच्छा है तो ये हम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसका जो भी कलर हमें रखना है, सपोज हमें कलर रखना है ये वाला, तो हमने ये लिया। इसके विड्थ वगैरह अगर हमें मैनेज करनी है तो वो हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं और जैसे आप इसे ओके करोगे आपके पेज पे बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। अब ये होने के बाद जो हमारा सेकेंड काम है वो है हमारे इंस्टीट्यूशन का या फिर जहाँ पे भी आप पढ़ते हो उसका नाम देना। जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं इग्नू का, तो इग्नू का जो मेन नाम है वो हम यहाँ पे देंगे। तो इसके लिए आपको इंसर्ट में जाना है और वर्ड आर्ट में हम जाएंगे और कोई भी वर्ड आर्ट जो आपको इसमें अच्छा लग रहा है वो आप सेलेक्ट कर लो। तो सपोज हम सेलेक्ट कर लेते हैं ये वाला, ये वाला हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे नाम लिखते हैं, तो हमने यहाँ पे नाम लिख दिया Indira Gandhi National Open University. तो ये चीज हमने लिखी। अभी लिखने के बाद ये बिल्कुल सिंपल डेमोन्स्ट्रेशन में आ रहा है, तो हमें इसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है टेक्स्ट इफेक्ट वाले ऑप्शन में और सबसे लास्ट में आपको ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफॉर्म का, इसमें जाइए और जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है इसे सेलेक्ट कीजिए। आपने ये किया, ये जो मिडल वाला यहाँ पे पॉइंट आपको नजर आ रहा है इसे सेलेक्ट करके आपको ऐसे ड्रैग करना है। जैसे आप ड्रैग करोगे ये आप देखोगे कि बिल्कुल कर्व फॉर्मेट में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसे हम यहाँ पे लगा लेते हैं। लगाने के बाद इसके विड्थ को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं जितने की हमें रिक्वायरमेंट है, और ये इस तरह से यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से हम इसे एडजस्ट कर सकते हैं। ये करने के बाद हमें यहाँ पे अप्लाई करनी है एक इमेज। तो इमेज अप्लाई करने के लिए क्या करेंगे, हम इंसर्ट में जाएंगे और ऑनलाइन पिक्चर करके एक ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कोई भी जो पिक्चर आप सर्च करना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ एजुकेशन के नाम से, हमने यहाँ पे एजुकेशन लिखा और उससे रिलेटेड कई सारी इमेजेस हमें यहाँ पे शो हो रही है। तो मैं इस इमेज को सेलेक्ट करता हूँ और इसे इंसर्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं ये करूंगा आप देखेंगे कि इमेज यहाँ पे आ गई है। तो यहाँ पे इमेज लेने के बाद आपको एक इंपॉर्टेंट काम करना है कि आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है रैप टेक्स्ट का, या तो आप यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट करो या फिर फॉर्मेट में आप जाओ और यहाँ रैप टेक्स्ट में जाके आप यहाँ पे In front of text select कर लो। ये करने से क्या होगा कि इसके मूवमेंट में आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। तो हमने इसको यहाँ पे क्या किया, एडजस्ट कर दिया कुछ इस तरह से, और ये एडजस्ट हो गया। अब यहाँ पे जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन का शॉर्ट नेम है इग्नू, वो हम लिख देते हैं। तो इसके लिए हम दोबारा से क्या करेंगे, हम जाएंगे इंसर्ट में और वर्ड आर्ट पे क्लिक करेंगे और एक वर्ड आर्ट सेलेक्ट कर लेंगे। ये सेलेक्ट किया हमने और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम लिख देंगे नाम। तो हमने यहाँ पे लिख दिया इग्नू, ये हमने लिखा और लिखने के बाद इसे हम एडजस्ट कर लेते हैं यहाँ पे लाके। थोड़ा सा इसका साइज हम बड़ा करेंगे, होम में जाएंगे और यहाँ से इसके साइज को हल्का बड़ा कर देते हैं। और जो भी फॉन्ट आपको अप्लाई करना है, सपोज ये बेटर लग रहा है तो हमने ये सेलेक्ट किया और इस तरह से इसे अप्लाई कर दिया। ये करने के बाद आप यहाँ आउटलाइन में जाओ और कोई भी आउटलाइनिंग आप अप्लाई कर सकते हो जिस, जिसकी वजह से इसका जो लुक है वो थोड़ा और अट्रैक्टिव हो जाएगा। इसके बाद इसे अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लो जैसा आप एडजस्ट करना चाहते हो। तो हमने इसे एडजस्ट कर लिया और यहाँ पे इस तरीके से इसे डेमोन्स्ट्रेट कर दिया। अब ये करने के बाद जो बाकी के फील्ड्स हैं जैसे कि नेम, फादर्स नेम, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे एड ऑन करनी है। तो एक क्विक डेमोन्स्ट्रेशन हम देख लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो name, father's name, course, registration, subject, ये सारी चीज़ें हम इसमें पुट ऑन करने वाले हैं। तो ये हम कैसे करेंगे, इसके लिए सिंपल करना क्या है, आपको इंसर्ट में जाना है और यहाँ जाना है वर्ड आर्ट में और एक वर्ड आर्ट आपको ले लेना है। ये लेने के बाद इसे यहाँ पे हमने रखा और रखने के बाद इसमें सिंपल हमने टाइप करना स्टार्ट कर दिया। तो सबसे पहला टर्म जो है हमारा यहाँ पे वो है नेम। तो हमने लिखा है यहाँ पे नेम और ये लिखने के बाद शिफ्ट की और जो ये डैश की है जो जीरो के साइड में है, इसे दोनों को साथ में प्रेस करना है। इससे ऑटोमेटिकली जो एक लाइन है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। अब क्योंकि हम आगे बढ़े इससे पहले इसे सेलेक्ट कर लो और इसका अलाइनमेंट वगैरह आप सही कर लो। तो इसे हम लेफ्ट अलाइनमेंट कर देते हैं और एक प्रीफर साइज जो हमें रखना है वो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आई थिंक जो 26 का साइज है वो बेटर है, तो ये हमने सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद इस तरीके से हम डैश से दे देते हैं यहाँ पे और इसे एडजस्ट कर लेते हैं प्रॉपर तरह से। तो ये हो गया। अब ये होने के बाद आपको एंटर करना है, दूसरा फील्ड यहाँ पे डालना है जो कि है फादर्स नेम का। तो ये हमने लिखा और इस तरीके से जैसे मैंने आपको बताया ये लाइन आपको ड्रैग करनी है, उसी तरीके से हम यहाँ पे लाइन को ड्रैग कर देंगे। इसके अलावा और भी जो फील्ड्स है जैसे course, registration number, subject, course code, जो भी आपके इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड है वो सारी चीजें आपको यहाँ पे एड ऑन करनी है। जैसे कि हमने यहाँ पे कोर्स एड ऑन कर दिया और इस तरीके से एक सिंपल लाइन यहाँ पे एड ऑन कर दी। इसके बाद में रजिस्ट्रेशन नंबर, हो सकता है कहीं पे रोल नंबर हो, कहीं पे एनरोलमेंट नंबर हो, तो जो भी आपके इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड फील्ड्स हैं वो आपको यहाँ पे पुट ऑन करना है। तो ये हमने किया और ये करने के बाद सिंपल इस तरीके से हम यहाँ पे भी एक लाइन ड्रैग कर देंगे। इसके बाद आपका सब्जेक्ट क्या है वो चीज़ हम यहाँ पे डालेंगे और सब्जेक्ट डालने के बाद जो रिमेनिंग टर्म है अगर कुछ तो वो भी हम यहाँ पे डाल देते हैं, जैसे कि कोर्स कोड इग्नू में होता है जब असाइनमेंट सबमिट करते हैं तो ये चीज़ होती है, तो ये चीज़ हमने यहाँ पे डाल दिया। अभी डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं और इसका जो भी फॉन्ट हमें रखना है, जैसे कि यहाँ पे चलते हैं और मुझे इसका फॉन्ट रखना है बेल एम टी, तो ये फॉन्ट मैंने यहाँ पे ले लिया। अभी लेने के बाद इसका एक साइज छोटा कर लेते हैं तो ये थोड़ा और अट्रैक्टिव हो जाएगा और इसकी जो लाइन स्पेसिंग है वो हल्की यहाँ पे बढ़ा लेते हैं ताकि ये थोड़ा और अच्छा लुक यहाँ पे रिप्रेजेंट करे।
तो ये चीज़ हो गई। अब ये होने के बाद आपको यहीं पे आना है और यहाँ पे करना है एंटर प्रेस। तो एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे हम डाल देंगे डेट फील्ड। तो डेट फील्ड में शिफ्ट होल्ड करके जो डैश बटन आप दबाओगे तो इस तरीके से आप फॉर्मेट क्रिएट कर पाओगे। और फिर मैंने ऑब्लिक दे दिया यहाँ पे और इस तरीके से एक स्टाइलिश फॉर्मेट आप यहाँ पे क्रिएट कर पाओगे। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टर्म पे जो कि है सिग्नेचर लाइन। तो हमने यहाँ पे लिखा सिग्नेचर लाइन और ये लिखने के बाद ऊपर जाओ आप और यहाँ पे एक लाइन आप यहाँ पे क्लिक कर दो इस तरह से, ठीक है। ये करने के बाद हम क्या करेंगे कि इस लाइन पे क्लिक करके आपको ये राइट अलाइनमेंट जो यहाँ पे आपको दिख रहा है इस पे सेलेक्ट करेंगे तो ये राइट में एडजस्ट हो जाएगा। और अगर हम सिग्नेचर लाइन की बात करें तो इसे हम सेंटर में एडजस्ट करेंगे और फिर यहाँ आके स्पेस देंगे जिसकी मदद से इसे हम बिल्कुल मिडल में एडजस्ट कर पाए। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल एक प्रॉपर लुक जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। इन दोनों को सेलेक्ट कीजिए और इसका जो स्पेस ज्यादा आ रहा है वो हम यहाँ पे हटा देते हैं ताकि ये थोड़ा और अच्छा लुक यहाँ पे रिप्रेजेंट करे। तो इस तरीके से आप एक पूरा फॉर्मेट क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज और बची हुई है जो कि है ये कलर कॉम्बिनेशन। तो ये कैसे पुट ऑन करेंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए सिंपल हमें जाना है डिजाइन सेक्शन में और यहाँ पे आपको जाना है पेज कलर वाले ऑप्शन में। नीचे आपको ऑप्शन मिलता है फिल इफेक्ट का, इस पे आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद ये वन कलर हम सेलेक्ट करेंगे और कोई सा भी एक कलर आप सेलेक्ट कर लो, जैसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ ये वाला कलर। ये करने के बाद इसका लाइट पोर्शन ले लेते हैं हम और ये वर्टिकल डार्क आपको नंबर ऑफ ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। तो जो भी ऑप्शन आपको चाहिए वो आप सेलेक्ट कर लो। जैसे मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे ये वाला कलर हमने सेलेक्ट कर रखा है और ये हम लाइट में ले लेते हैं प्रॉपर। और इस तरीके से हम देख लेते हैं कि हमें कौन सा लुक ज़्यादा बेटर यहाँ पे लगने वाला है। तो आई थिंक ये लुक बेटर है, तो ये हम सेलेक्ट करते हैं और ओके कर देते हैं। और आप देखोगे कि एक प्रॉपर अट्रैक्टिव आपका जो front page है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। सो, जितना टाइम आप दोगे उतना और अच्छा अट्रैक्टिव इसे बना पाओगे। एंड आई होप कि ये जो video है वो आपको पसंद आई होगी। सो, अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इस video को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.